हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कौन से में, iPaperclasses में। कौन से दोस्तों? iPaperclasses में, ठीक है ना। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि iPaperclasses चैनल में आपको मैं रेलवे के एग्जाम से रिलेटेड तैयारी करा रहा हूँ, जिसमें मैंने रेलवे के एग्जाम से रिलेटेड में कौन सा वैकेंसी ली है, DFCCIL। DFCCIL की वैकेंसी निकली हुई थी, जिसमें दोस्तों executive operation and BD ये वाली निकली थी। तो उसकी मैं सारा सिलेबस आपको अपने इस चैनल पर कंप्लीट प्रोवाइड कराऊंगा। उसमें आपका जीके, करंट अफेयर्स जो भी होगा दोस्तों, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बायोलॉजी जो भी होगा ना, वो सारा कुछ मैं आपको पढ़ाऊंगा, बाकायदा एक अच्छे तरीके से समझाऊंगा और उसको कराऊंगा, ठीक है ना। तो जो भी दोस्त मेरा इस चैनल पर नया बना है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ में वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों बस आपसे यही गुजारिश है, अब बाकी हम आपसे और कुछ कह ही नहीं रहे, क्योंकि बस तो दोस्तों थोड़ी सी मेहनत तो लगती है बनाने में, ठीक है ना, ये तो आप समझते ही होंगे, ठीक। तो आप बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए, बस आपसे यही हमारा क्या है, एक ये समझ लीजिए ये हमारी एक छोटी सी फ़ीस है, ठीक है ना, ये हमारी छोटी सी फ़ीस है। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ, हमने CRM tools and CRM models पढ़ लिया था, अब आपके सामने आता है quality competitive index QCI model। कौन सा दोस्तों? QCI model, इसकी फुल फॉर्म है क्वालिटी कॉम्पिटेटिव इंडेक्स। ये आपका इंट्रोड्यूस होता है दोस्तों 2002 में। कब होता है? 2002 में इंट्रोड्यूस होता है। और इसका जो इंट्रोड्यूस किया था वो किया था दोस्तों स्टारकी वुडवर्क ने। किसने दोस्तों? स्टारकी वुडवर्क ने किया था इसको इंट्रोड्यूस 2002 में। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसकी फुल फॉर्म और इसका टाइम पीरियड। क्या क्या दोस्तों? इसकी फुल फॉर्म और इसका टाइम पीरियड, ठीक है ना। अब ये जो QCI model है किस तरीके का है दोस्तों? ये हमारा है कस्टमर मैनेजमेंट मॉडल। कौन सा है दोस्तों? कस्टमर मैनेजमेंट मॉडल है, याद रहे, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये हमारी, कस्टमर मैनेजमेंट मॉडल है। क्या? QCI model. एक तो आपको देखा होगा customer relationship management, एक होता था कस्टमर मैनेजमेंट, एक होता था कस्टमर रिलेशन। ये सारे अलग अलग एक्रोनिम्स होते थे। तो फिर इसमें ये एक्रोनिम्स यूज होगा QCI model में कस्टमर मैनेजमेंट, मतलब कुल मिला के जो है ना हमें कस्टमर को किस तरीके से मैनेज करना है, हमें उसको प्रोडक्ट प्रोवाइड नहीं कराना है, उस कस्टमर को किस तरीके से मैनेज करना है, वो सारा का सारा किस किसमें होता है दोस्तों? कस्टमर मैनेजमेंट में होता है, ठीक है ना। तो कस्टमर मैनेजमेंट मॉडल है हमारा कौन सा? QCI मॉडल्स। <clears throat> सॉरी दोस्तों, चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं हम आगे। अब इसको हम थोड़ा सा जो QCI मॉडल है वो अच्छे अच्छे तरीके से पढ़ेंगे हम। इसमें जो है ना मैंने इसको जो कई पार्टों में डिवाइड किया है, कौन कौन से पार्ट है वो सारा कुछ आपको ब्लैक हेडिंग से मैं बताऊंगा कौन कौन से। तो इसमें सबसे पहला होता है दोस्तों एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। कौन सा? एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट मतलब बाह्य वातावरण। किसका?
किसका दोस्तों? कस्टमर्स का। किसका दोस्तों? कस्टमर्स का। ये जो मैं ब्लैक हेडिंग मतलब ब्लैक बॉक्स में जो बंद कर रहा हूँ, ये सारा का सारा जो है ना हमारा क्यूसीआई मॉडल्स के अपने अपने क्या है, पॉइंट्स हैं, ठीक है ना। तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट किसका, जिससे मान के चले कि जो कस्टमर बाहरी होते हैं ना, बाहरी, जिससे कि मेरा कोई फ्रेंड है तो वो, अब मैं किसी कंपनी से अटैच हूँ, वो कंपनी से अटैच नहीं है, तो वो उस कंपनी के लिए क्या हो गया, एक्सटर्नल हो गया ना। मान के चलिए कि आप किसी कॉलेज में पढ़ते हो और आपका दोस्त उस कॉलेज में नहीं पढ़ता है, तो वो किसके लिए क्या हो गया, बाहरी हो गया कि ये तो बाहरी है विद्यार्थी है, किसी दूसरे कॉलेज का विद्यार्थी है, तो ये समझते हो ना। तो उस कस्टमर से जो हमारा डायरेक्टली अफेक्ट पड़ता है वो किस तरीके से होगा, तो देखिए दोस्तों, directly affect the customer experience and vice versa. किस बिहाफ पे? Customer experience and external environment, ठीक है ना। अब मान के चलिए किस तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा दोस्तों अटपटा सा लगेगा, फिर भी कोशिश करते हैं समझने की। Relation between external environment and customer experience, relation between external environment and customer experience, customer experience और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के बेसिस पे किस तरीके से हम क्या करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। अगर आपको मान के चलिए कि मैं ही हूँ, अब मैं किसी भी एडवर्टाइज को देखकर मैं कह रहा हूँ कि अरे सर ये वाली एसी तो बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि इसका जो प्रचार हो रहा है ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ये है वो है फला है ढिमका है, मैं इसको यूज़ करता हूँ। और एक मेरा दोस्त है जो इसके बारे में बिल्कुल ही नल है, वो कुछ नहीं जानता, तो मैं उसको क्या करूँगा, उसके जो माइंड में ये सारी क्वालिटी बताऊँगा ना कि मैं इस एसी को यूज़ करता हूँ, ये है, ये बहुत ही अच्छी है, ये बिजली बचाती है और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर इसका अच्छा रहता है और ठंडी भी बड़ी जल्दी कर देती है। तो सारा कुछ जो अगर हम इस तरीके से बताते हैं ना, तो डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, दूसरे कस्टमर को क्या कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं दोस्तों, डायरेक्टली उस कस्टमर को क्या कर रहे हैं, अफेक्ट डालने उस पर कि वो उसके लिए क्या हो जाए, प्रोस्पेक्ट कस्टमर बन जाए। कौन सा दोस्तों, प्रोस्पेक्ट कस्टमर बन जाए। तो ये सारा कुछ जो हम किसके थ्रू करते हैं दोस्तों, एक तो हो गया हमारा एड्स के थ्रू, ठीक है ना, समझ में आया ना हल्का सा। तो तो ये सारा कुछ जो होता है ना एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, किसी भी एड या एडवर्टाइज के थ्रू या फिर poster, magazine, friends, mobiles, email के बेसिस पर डायरेक्टली कस्टमर को क्या करना, मोटिवेट करना किसी भी प्रोडक्ट के प्रति। किस तरीके से, मान के चलिए कि कोई भी ऐसी की अगर एक कंपनी है ना, तो उस कंपनी में दो तरीके के कस्टमर है, एक कस्टमर ए, कस्टमर बी है। एक कस्टमर बी तो क्या करता है, वो एसी चलाता है, जबकि कस्टमर ए जो है वो हमारा, उसको इसके बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, जैसे मैंने आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश की, ठीक है ना, उसको इसके बारे में जानकारी कोई भी नहीं है। तो क्या होगा, कस्टमर बी और कस्टमर ए का क्या है, दोनों आपस में ये मान के चलिए कि फ्रेंड है, कस्टमर ए और कस्टमर बी दोनों आपस में क्या है, एक दूसरे के फ्रेंड है, और फ्रेंड इस तरीके के मान के चाइल्डहुड फ्रेंड है, F R I E N D कौन से हैं दोस्तों? Friend. Customer and customer B friend है, चाइल्डहुड नहीं, ये तो मैं मजाक कर रहा था, कोई बात नहीं। तो कस्टमर बी जो है ना, कस्टमर ए का फ्रेंड है, ये मान के चलिए इसका फ्रेंड है, तो वह जो है ना उसको क्या बताएगा कि इस पोस्टर में जो आप जो एसी देख रहे हैं ना, वही जो मैंने आपको एग्जांपल बताने की पूरी पूरी कोशिश की है, तो मैं इस एसी का यूज़ करता हूँ, ये आपके लिए फ्यूचर के लिए बहुत ही बेस्ट होने वाली है। और ये, ये जो सारी जो जानकारी होती है ना, इस तरीके की सारी जानकारी होती है दोस्तों, ये सारी आती है हमारी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंडर में आती है। तो इस तरीके की, इस तरीके की जो हमारी क्या होती है जानकारी होती है, ये, ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंडर में आती हैं, ठीक है ना। तो ये सभी जो है ना वर्चुअल कस्टमर एक्सपीरियंस बनता है। इन सभी से ये ना क्या बनता है दोस्तों, वर्चुअल कस्टमर एक्सपीरियंस बनता है। आप टीवी पर एडवर्टाइज देख रहे हैं, एडवर्टाइज देख रहे हैं, उसमें आपको पूरा बताया जाता है कि आप इस तरीके का कोई भी सोप या किसी भी तरीके का सेंट इस तरीके से यूज़ करिए और आपके प्रति कस्टमर देखते हो ना वो ऐड कि सारे आपके प्रति क्या हो जाएंगे, दौड़े दौड़े चले आएंगे। तो ये सारा कुछ जो होता है ना, किस तरीके का आपके माइंड में एक सेटअप तैयार कर दिया जाता है कि हाँ आप उसके प्रति क्या होता है बहुत ही ज़्यादा उसके फेवर में चले जाओ। अब ये तो हो गया हमारा वर्चुअल कस्टमर एक्सपीरियंस। और रियल कस्टमर एक्सपीरियंस कब आता है, जब हम उस सामान को खरीद लेते हैं। बाकी देख रहे तो पा रहे हो मैंने बाकायदा अच्छे तरीके से लिखाया हुआ है, आपको मैं बताता रहा हूँ, बस आपको रीड आउट करना और कुछ नहीं। बाकी सभी जानकारी उसको खरीद कर ही ली जाती है। कैसे? जिससे कि हमें उसे रियल कस्टमर एक्सपीरियंस मिल रही है। भाई रियल का तो हकीकत तो तभी पता लगे जब हमारे सामने होगी वो चीज़, ठीक है ना, कि हम किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं। फिर हम उसका जो है ना रिव्यू अदर जो हम फिर क्या होगा, मान के चले कि आप एक टीवी खरीद कर लाए एलजी का, एलजी का एक सॉरी एलईडी खरीद के लाए, एलईडी इतने अच्छे तरीके खरीद ले आए कि आपको जो ना वो बहुत ही मन को एकदम ऐसा समझ लो कि भाग गई, मन को भाग गई, तो आप क्या करोगे, वो कहोगे कि अरे वाह मज़ा आ गया भाई आज तो मैंने एलईडी लाया था, वो एलईडी इतनी बेस्ट है, वो इतनी मतलब स्मार्ट एलईडी है, उसमें तो यूट्यूब भी चल जाता है, उसमें तो फला भी चल जाता है। तो ये सारा कुछ जो हमारे मन के अंदर जो एकदम बन जाता है ना ये उत्साह, तो हम क्या कर देते हैं दोस्तों, उसका रिव्यू कर देते हैं। फिर हम उस क्या होगा, हम अपनी रिश्तेदारी में बताएंगे, फ्रेंड्स सर्कल में बताएंगे, पड़ोस में बताएंगे कि अरे मैंने तो भाई साहब ये कर दिया आज, मैं ये वाली एलईडी लेके आया था आज, मुझे लगा मुझे तो उसमें गेम मिल गया ये वाला खेलने के लिए। तो फिर क्या होगा, ये जो इस तरीके का रिव्यू देना, इस तरीके का रिव्यू देना, ये हमारा क्या कहलाता है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कहलाता है। समझ में आया दोस्तों? बाकायदा मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एग्जाम्पल के बेसिस पर आपको समझाने की कोशिश की। चलिए दोस्तों अब हम आगे चलते हैं। आगे आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कस्टमर प्रोपोजिशन। ये जो कस्टमर प्रोपोजिशन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बताऊंगा इसके बारे में सारा कुछ, ठीक है ना, किसके बिहाफ पे होता है सारा कुछ। तो कस्टमर प्रोपोजिशन जो है ना हमारा क्यूसीआई जो मॉडल है उसका ये पार्ट है, ठीक। हमने एक्सटर्नल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट पढ़ लिया, कस्टमर एक्सपीरियंस पढ़ लिया, ठीक है ना। अब पढ़ते हैं कस्टमर प्रोपोजिशन किस तरीके से। It is a combination of a things that a company offers to a customer. मतलब ये इस तरीके का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो प्रोडक्ट का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो हमारी कंपनी जो है ना ऑफर्स के थ्रू कस्टमर को क्या कराती है, प्रोवाइड कराती है। तो ये जो हमारे लिए क्या कहलाता है, कस्टमर प्रोपोजिशन कहलाता है। कैसे, मान के चले कि कस्टमर को जो है ना प्रोफाइल ऑफर प्रोवाइड करा रही है कंपनी, और वो उनका जो कॉम्बिनेशन है वो किस तरीके का प्रोडक्ट का हो सकता है, वो कॉम्बिनेशन सर्विसेज का हो सकता है, प्राइस का हो सकता है, स्पेशल ऑफर का हो सकता है, या फिर कस्टमर सपोर्ट का ऑफर हो सकता है, ठीक है ना, कस्टमर सपोर्ट प्रोडक्ट का। तो ये सारा कुछ जो होता है ना दोस्तों कस्टमर प्रोपोजिशन कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जाम से में ये पूछा जा सकता है कि जो प्रोडक्ट है वो हमारा क्यूसीआई मॉडल के कौन से पार्ट में सिचुएटेड है या कौन से पार्ट का हिस्सा है। तो जो स्पेशल ऑफर है वो हमारे कौन से पार्ट का है, कस्टमर प्रोपोजिशन का है, या फिर कस्टमर सपोर्ट प्रोडक्ट जो हमारा है ये कौन से पार्ट से रिलेटेड है, तो ये दोस्तों कस्टमर प्रोपोजिशन से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए एक्सपेक्टेशन है, इसलिए मैंने स्टार भी बनाया हुआ है। आगे चलिए दोस्तों, आगे देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर सीवीपी। अब सीवीपी क्या है, सीवीपी छोटी सी फुल फॉर्म पहले इसको कंप्लीट करते हैं, फिर इसके भी आप हम आगे चलेंगे। सीवीपी होता है customer value proposition, customer value proposition. तो सीपी तो हम पढ़ के आए हैं कस्टमर प्रोपोजिशन, अब क्या पढ़ रहे हैं, कस्टमर वैल्यू प्रोपोजिशन। ये डायरेक्टली कुल मिला के कहूँ तो कि अगर हमें उसकी वैल्यू, अगर किसी कस्टमर की वैल्यू अगर हमें आंकनी होती है ना, अगर वो हमारे लिए वैल्यूएबल है, बेनिफिशियल है, तो दोस्तों सिंपल सी बात है, आपको भी है ना उसके प्रति क्या होना पड़ेगा, कंप्लीटली क्या होना पड़ेगा, उसके प्रति रेस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। अब अगर आप उसको कोई भी प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो जब बेच रहे हैं तो हमें उस प्रोडक्ट पे क्या देते हैं, तीन साल की वारंटी, पाँच साल की सर्विस की वारंटी, मतलब इस तरीके की जो, जो हम क्या कर रहे हैं उस कस्टमर को जो है ना प्रॉमिस करते हैं ना उसकी पोटेंशियल वैल्यू के बेसिस पे। तो ये सारा कुछ जो होता है ना हम किसके बेसिस पे करते हैं दोस्तों, C V P, C V P। तो it is a promise of a potential value as like any product given three years, five years service या फिर वारंटी या फिर जो भी आपको दी जाती है, ठीक है ना, for a trust between company and customers. मतलब उस कस्टमर को अपना लॉयल बनाने के लिए या फिर अपने लिए बेनिफिट करने के लिए हम उसको क्या करते हैं, सी वी पी एक्रोनिम्स के बेसिस पे हम क्या कर देते हैं, उसको अट्रैक्ट कर लेते हैं दोस्तों। थोड़ा सी प्रॉब्लम हो रही है, कोई बात नहीं, फिर भी वॉइस आपके लिए बेटर आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी रखी जा रही है, जिससे कि मेरी वॉइस में थोड़ी सी प्रॉब्लम भी ना हो, बट कोई बात नहीं दोस्तों। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लग रही है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ के साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है ना। तो ये दोस्तों हम चल रहे हैं क्या, मैं अब मैं आपको बता चुका कस्टमर प्रोपोजिशन, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट और कस्टमर एक्सपीरियंस, ये सारा का सारा जो हम पढ़ रहे हैं ना हेडिंग्स, ये दोस्तों ये हमारी क्यूसीआई मॉडल की, किसकी, बार बार बता रहा हूँ आपको, क्यूसीआई मॉडल क्या फुल फॉर्म थी दोस्तों, इसका आपको मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइए तुरंत के तुरंत, ठीक है ना।
आगे चलते हैं, आगे आप देख पा रहे होंगे सी एम ए क्या है दोस्तों, कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी। ये तो आप समझते होंगे ऑलरेडी। कस्टमर के बीच में और जो सेलर सेल्स टीम होती है, जो भी अदर टीम्स हैं, वो किस तरीके का मैनेजमेंट बनाती है, ये सारा कुछ उसकी एक्टिविटी क्या होती है। तो इसके लिए टोटल जो है ना हमने आठ फैक्टर तैयार किए हैं। It's have a eight factors. कितने दोस्तों? आठ फैक्टर तैयार किए हैं। आठ फैक्टर किस तरीके से तैयार किए हैं? बहुत ही एकदम प्रोस्पेक्टेड तरीके से तैयार किए गए हैं दोस्तों। जैसे कि तो पहले तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सी एम ए की फुल फॉर्म क्या है, कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी। ये भी एक एक्रोनिम्स बन जाएगा। कुल मिला के मैं बता रहा हूँ ना बार बार आपको, ये फुल फॉर्म वाले जो है ना हम एक्रोनिम्स क्या देते हैं सी आर एम में, बस ये है और कुछ नहीं। तो customer management activity it's have eight factors. सबसे नंबर वन पे आता है टारगेटिंग। कौन सा दोस्तों? टारगेटिंग प्रोस्पेक्ट। मान के चले कि कोई भी कस्टमर है, वो टारगेटिंग मतलब उसको टारगेट दिया जाता है कि सर आप इस तरीके से मैं आपको ऑफर दूंगा, आप हमारे प्रोडक्ट को इस तरीके से क्या कर सकते हैं, बाइंग कर सकते हैं। तो हम उसको क्या कर देते हैं, टारगेट दे देते हैं। तो वो हमारे लिए कौन सा कस्टमर बन जाता है, प्रोस्पेक्ट कस्टमर बन जाता है। अगर वो उसने हल्का सा भी हमारे उस प्रोडक्ट में इंटरेस्ट दिखा दिया ना, क्या दिखा दिया दोस्तों, interest, I N T E R E S T, interest दिखा रहा है ना वो किसमें, interest for product, P R O D U C T, ठीक है ना, P R O D U C T, sorry, product के बेसिस पे अगर वो प्रोडक्ट के लिए कोई भी इंटरेस्ट दिखा दे रहा है तो हमारे लिए क्या बन जाएगा, टारगेट कस्टमर बन जाएगा। अगला है हमारा कन्वर्जन। कौन सा दोस्तों, कन्वर्जन। कन्वर्जन मतलब कन्वर्सन करना या फिर उसको कन्वर्ट कर देना। इस तरीके से मान के चले कि सर आपको अगर ये वाला आपको पसंद नहीं आ रहा है ना प्रोडक्ट, तो आप इसको छोड़ दीजिए, इसी के दूसरा क्या कर लीजिए, कन्वर्जन आया हुआ है वो ले लीजिए, ठीक है। जैसे मो-, मोबाइल होते हैं, सेलफोन होते हैं, बहुत सारी चीज़ होती हैं, वो मशीन होती हैं हमारी, तो उसका हम कन्वर्जन कर देते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट कर देना। अगला होता है welcoming and get to know. Welcoming and get to know, क्या बुलाया और उसको अच्छे तरीके से समझाना, समझ रहे हो ना, वेलकम करना, फिर उसको अच्छे तरीके से क्या कर देना, समझाना किसी भी प्रोडक्ट के प्रति। ये हमारा किसमें आता है, कस्टमर मैनेजमेंट में आता है दोस्तों, ठीक है ना। आगे है फिर डिलीवरिंग बेसिस, डिलीवरिंग बेसिक्स, जो डिलीवर्ड होता है उस किस तरीके से प्रोडक्ट कहाँ पे डिलीवर्ड होना है, सारा का सारा हम किस में करते हैं, कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी में करते हैं। तो चार हो गया आपके कंटिन्यू, आठ फैक्टर हैं, चार हमने पढ़ लिए, चारों के चारों दोस्तों, ठीक है ना। तो आपको जो है ना कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी में कितने हैं दोस्तों, आठ फैक्टर हैं, याद रहे, याद रहे कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी सीएमए में कितने फैक्टर्स हैं, आठ फैक्टर्स हैं। पांचवा फैक्टर है रिटेंशन एक्टिविटी। रिटेंशन एक्टिविटी होती है दोस्तों किसी भी कस्टमर को अपने ही प्रोडक्ट के प्रति कंटिन्यू सर्विस प्रोवाइड कराना और उसे अपने प्रति ट्रस्टी कराना कि वो पता नहीं किसी के बकाये में आकर किसी दूसरी कंपनी में ना चला जाए, ठीक है ना। तो ये सारा कुछ होता है हमारे रिटेंशन एक्टिविटी में दोस्तों। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिटेंशन रिटेन करना, कस्टमर को क्या करना, रिटेन करना, किसके प्रति, किसी भी प्रोडक्ट के प्रति, जिससे कि वो है ना किसी के बहकावे में आकर किसी दूसरी कंपनी में ना चला जाए। अगला है आपका वैल्यू डेवलपमेंट। कौन सा दोस्तों, वैल्यू डेवलपमेंट, ठीक है ना। ये तो आप समझते होंगे किसी भी कस्टमर की वैल्यू उसके बेसिक के किस पे डिपेंड करती है, डेवलपमेंट पर डिपेंड करती है। अगला आपका मैनेजिंग डिससेटिस्फिकेशन। अगर कोई भी कस्टमर किसी भी मैनेजिंग कन्वर्सेशन के थ्रू वो उसको क्या कर रहा है, सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा है, तो वो किसमें आ जाता है दोस्तों, मैनेजिंग डिससेटिस्फिकेशन। अगर वो डिससेटिस्फिकेशन हो रहा है तो हम उसको क्या करना होगा, सेटिस्फिकेशन वाली कंडीशन में दोस्तों उसको कन्वर्ट करना होगा, उसका माइंड को इस तरीके से मोटिवेट करना होगा कि सर हमें प्रॉब्लम बताइए, हम आपको पूरी पूरी सॉल्व करके बताएंगे, याद है ना। तो सी के वी वाला हम एक्रोनिम्स यूज़ कर लेंगे, फीडबैक वाला एक्रोनिम्स यूज़ कर लेंगे। ये सारा का सारा जो हम कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी में कर रहे होते हैं। और जो लास्ट है आपका, ये है आपका विन बैक, मतलब किसी भी कस्टमर को बेस्ट सर्विस या फिर बहुत ही अच्छा सर्विस प्रोवाइड कराकर या ट्रस्ट दिलाकर या बिलीव कराकर उसको वापस लाना, ठीक है ना। तो ये भी आप जानते होंगे, नहीं जानते हो तो आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। आगे चलते रहिए, आगे आपका आ जाता है कस्टमर पेनिट्रेशन। कस्टमर पेनिट्रेशन अच्छा है, फिर समझते हैं उसके दोस्तों थोड़ा सा बारे में। हाय <clears throat> कस्टमर पेनिट्रेशन, कस्टमर पेनिट्रेशन का मतलब है कि आपने मार्केट से, आपने जो है ना किसी भी मार्केट से कितने कस्टमर अपने लिए क्या करें, हायर करें, ठीक। किस तरीके से, मान के चलिए कि मतलब कि आपने मार्केट से कितने कस्टमर को, कितने कस्टमर को अपना प्रोडक्ट बेचा, कितने कस्टमर को अपना प्रोडक्ट बेचा। एक कंपनी है या फिर एक शॉप है, मान के चलिए, उस शॉप में जो है ना बहुत कई तरीके के क्या रखे हैं, एसी रखे हुए हैं। क्या रखे हैं दोस्तों, एसी, समझते हो ना, एसी। तो एसी रखे हुए हैं ठंडा वाला, जिसमें मान के चलिए कि एक हज़ार एसी रखे हैं, उसमें से जो है ना कुछ तो मेरे हैं, कुछ टाइप्स के मेरे हैं, और कुछ किसी दूसरी कंपनी के रखे हैं, कुछ किसी दूसरी कंपनी के रखे हैं। तो मानकर चलिए कि मेरे जो है ना उसमें एसी रखे हैं एक हज़ार मेरे, ठीक है ना दोस्तों। थोड़ा सा इसमें लैंग्वेज थोड़ी गलत लिखी हुई है, फिर भी मैं उसको जो मैं बता रहा हूँ उसको सही से सुनना। मेरे उस मतलब मान के चलिए कि वहाँ पर जो है ना दस हज़ार एसी रखे हुए हैं, उसमें से एक हज़ार एसी तो मेरे हैं, मेरी कंपनी के, बाकी अदर अदर कंपनी के हैं। तो मेरे जो एक हज़ार एसी हैं उसमें से कम से कम जो है ना मेरे जो एसी हैं पचास एसी मेरे, मेरे वाले खरीद लिए गए किसी कस्टमर के द्वारा। पचास एसी जो है ना वो मेरे वाले जो है ना वो खरीद लिए गए हैं एक हज़ार में से। तो एक हज़ार में से मेरे पचास बिक गए मानकर चलिए। तो मैंने अपने लिए कितने कस्टमर बना लिए दोस्तों, पचास कस्टमर तो मेरे बन गए ना, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि मैंने किसी भी तरीके से आर एफ एम बेसिस पे, गेमिफिकेशन वाले ऑफर्स पे सब चीज़ प्रोवाइड कराकर पूरे अच्छे तरीके से सर्विस देकर मैंने उनको क्या किया, अपने लिए कस्टमर बनाया। तो ये दोस्तों सारा कुछ जो है ना किसमें अंदर आता है, ये आता है दोस्तों कस्टमर पेनिट्रेशन के अंदर में आता है, ठीक है ना।
इसका मतलब हो गया कस्टमर पेनिट्रेशन, किसी भी कस्टमर को मार्केटिंग से हायर करना। ये हो गया दोस्तों आपका। अब दोस्तों हमने क्यूसीआई मॉडल तो अपना कंप्लीट पढ़ लिया, तो ये क्यूसीआई मॉडल था दोस्तों, इतना खास और इतना इंपॉर्टेंट था। अब जो नेक्स्ट मॉडल आ रहा है उसका नाम है value chain model of CRM. कौन सा है दोस्तों? Value chain model of CRM. ये भी करते हैं दोस्तों कंटिन्यू आगे, क्योंकि हमें थोड़ा सा जल्दी चलना है, एग्जाम भी हमारा नज़दीक है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा। अब आज देखिए आगे, ठीक है ना दोस्तों, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं value chain model of CRM. तो इसका जो है ना सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था और कब किया गया था सर? दोस्तों ये किया गया था 2004 में। कब? 2004 में। और इसको किया था फ्रांसिस बटल ने। फ्रांसिस बटल ने इसको क्या किया था? इंट्रोड्यूस किया था। तो value chain model of CRM क्या है ये? वैल्यू चेन, वैल्यू चेन क्या है ये और क्या है इसमें सारा कुछ? तो दोस्तों हम इसको जो है ना पढ़ते हैं किसके बिहाफ पे? स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर के बेसिस पर हम इसको पढ़ेंगे। Value chain CRM model, value chain model of CRM. इसमें हम दो तरीके से करेंगे दोस्तों इसको डिवाइड वैल्यू चेन को, एक तो प्राइमरी और एक करते हैं हम इसको आई थिंक एक हो गया हमारे पास में होता है प्राइमरी, एक होता है सेगमेंटेशन। किसके बेसिस पे? सिग्निफिकेंस, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी के बारे में पढ़ेंगे। स्ट्रेटेजी तो आप जानते होंगे, रणनीति किसी भी चीज़ को पाने के लिए, किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से, या फिर मान के चलिए किसी भी चीज़ को हमें क्या करना है, अगर हमें DFCCIL में जॉब लेनी है तो सबसे पहले क्या करते हैं तो हम उसके सिलेबस को इस तरीके से स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि हाँ हम इसको तैयार इस तरीके से करेंगे, सारा कुछ इस तरीके से करेंगे, तो वो हमारा कंप्लीटली हो पाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो <clears throat> थोड़ा सा गला भी दिक्कत से करने लग गया, कोई बात नहीं, फिर भी कोई बात नहीं, हम मेहनत करेंगे। कस्टमर को एक्वायर या इन्फॉर्मेशन रिटेन करने के लिए कि कौन सा कस्टमर इंपॉर्टेंट है और कौन सा वैल्यूएबल है, ये सारा कुछ जो है ना हम किस में पढ़ते हैं दोस्तों, स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर में पढ़ते हैं। क्या? कस्टमर को एक्वायर या फिर इंफॉर्मेशन रिटेन करने के लिए कि कौन सा कस्टमर हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है या वैल्यूएबल है। तो ये सारा का सारा जो है ना हम किस में पढ़ते हैं दोस्तों, स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर में पढ़ते हैं। और ये सारा कुछ क्या कहलाता है, यही कहलाता है। इसकी फुल फॉर्म होगी, अगर एसएससी की फुल फॉर्म पूछ ली जाए तो दोस्तों एसएससी की फुल फॉर्म क्या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन नहीं होगी, ये होगी दोस्तों स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर, अगर सीआरएम में आपके सिलेबस में ये पूछ ली जाती है। तो अब चलते हैं दोस्तों, स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर है क्या। ये तो स्ट्रेटेजी की डेफिनेशन यहाँ तक थी। अब ये क्या है, ये मैंने इसको अलग ना उतार के मैंने यहीं से इसको एरो बना के कंप्लीटली आपको समझाऊंगा।
इस तरीके के जो हमारे कस्टमर होते हैं ना, इस तरीके के कस्टमर हम जो लिस्ट बनाते हैं, ये वाली लिस्ट, ये बनाते हैं वेल कस्टमर की लिस्ट। कौन सी दोस्तों? वेल्स कस्टमर की लिस्ट बनाते हैं, क्योंकि हमारे पास में दो टाइप के कस्टमर होते हैं, लेफ्ट कस्टमर एक विल्स कस्टमर होते हैं। वेल्स कस्टमर हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं as compare to left customer, ठीक है ना। <clears throat> तो इस तरीके के कस्टमर, वेल्स कस्टमर की लिस्ट जो है ना निकालते हैं, उससे लिस्ट निकाल कर फिर हम उसको जो है ना क्या करते हैं, स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर के लिए सेगमेंटेशन करते हैं। कैसे? मानकर चलिए कि हमारे पास में सौ कस्टमर हैं, वेल कस्टमर के सौ कस्टमर की लिस्ट है, जिसमें से अस्सी तो एफ हैं और बीस इस तरीके के हैं कि उनकी फ्रीक्वेंसी बहुत बेस्ट है, वो बार बार जो है ना एसी खरीद रहे हैं। मान लीजिए एसी का एग्जांपल ले लेते हैं, आज हम एसी के पीछे पड़ जाएंगे, एसी लेके ही मानेंगे, ठीक है ना। तो वो बीस उसमें से ऐसे हैं जो बार बार एसी खरीद रहे हैं। मान के चलिए कि मैं एक कंपनी में गया और मैं कस्टमर हूँ, अब कंपनी में जाके मुझे जो है ना एक एसी खरीदनी थी, या फिर किसी शॉप पे गया, कंपनी नहीं शॉप पे गया, तो शॉप पे जाके शोरूम में गया तो मैंने क्या एक एसी खरीद ली, और वो एसी है ना फर्स्ट टाइम मैं लेके आ गया। जब मैं फर्स्ट टाइम उसको लेके आ गया तो वो मेरे लिए बहुत ही मतलब बेस्ट रही। जब मैंने उसको एक दो साल चलाया तो उसने बाकायदा उसने बहुत अच्छा साथ दिया, ना ही उसमें कोई प्रॉब्लम आई। अगर थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आई तो बाकायदा वो जो जिस शोरूम से जिस कंपनी से वो आई थी उसने बहुत अच्छी सर्विस दी। तो ये सारा कुछ जो होता है ना एक बाकायदा एक अच्छे तरीके से ट्रस्ट वे में होता है ना, जिससे कि कस्टमर और शोरूम या फिर कंपनी के बीच में जो है ना क्या बन जाता है, एक मैनेजमेंट बन जाता है, customer relationship management, ठीक है ना। तो हमने फिर क्या हुआ कि मैंने उस एसी को ले लिया, फिर मैंने एसी को किसी दूसरे को बताया, दूसरे को बताया तो उसने दूसरे भाई ने भी खरीदा होगा कि नहीं मैं तो इस एसी को यूज़ करता हूँ, जैसे मैं अभी आपको बताया था पीछे अभी बता के निकल के आया ही हूँ, ठीक है ना। ठीक, तो ये हो गया हमारा। फिर मैंने उसको जो है ना इस तरीके से फिर क्या हो गया, आगे मैं कोई भी अगर कोई भी बड़ा काम करता हूँ या कोई अलग रूम लूँगा या अलग कमरा बनाऊँगा तो फिर मैं एक नई एसी खरीदूँगा। तो इस तरीके का जो हमारा जो चैन बनाता रहा हूँ ना, मैं इसे चैन बना रहा हूँ बाकायदा। फ्रीक्वेंसी अगर मेरी अच्छी है, मेरी रिसेंसी फ्रीक्वेंसी और मॉनिटरी अगर मेरी अच्छी है तो हो सकता है कि मैं बार बार एसी खरीदूँ। अब इतना भी नहीं कि बार बार क्या मुझे दुकान ही खोलनी है, नहीं, अपने ज़रूरत के हिसाब से, ठीक है ना। दुकान खोलनी होगी तो वो एक अलग वे होगा, ठीक है ना दोस्तों, बट कोई नहीं। तो ये होता हमारा सौ कस्टमर की लिस्ट है। सौ कस्टमर की लिस्ट में क्या अस्सी तो ऐसे हैं जिन्हें इससे मतलब ही नहीं है, अगर उनको समझाओगे तो I think अस्सी में से दस बीस समझ लें, बाकी तो ऐसे रहते हैं, आप जानते होंगे। अब बीस ऐसे हैं, ये जो बीस है ना, बीस, ये वाले जो बीस हैं, ये बीस हमारे लिए क्या कहलाएंगे, बीस जो है ना ये हमारे लिए कहलाएंगे सिग्निफिकेंट, ये वाला स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर। क्यों? क्योंकि ये बीस ऐसे हैं जो बार बार ऐसे खरीदते हैं, इनकी फ्रीक्वेंसी जो है ना बहुत ही ज़्यादा क्या है, हाई है, ठीक है ना, ये बेस्ट कस्टमर है इन फ्यूचर के लिए। तो 100 में से 80 तो है ही है वेल कस्टमर में, बट 20 तो ऐसे हैं वेल कस्टमर जो स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर कहलाते हैं। आगे चलते हैं, तो मेरे लिए जो है ना ये 20 कस्टमर किस तरीके के कहलाएंगे, तो मेरे लिए जो 20 कस्टमर है हमारे लिए इस तरीके के कहलाएंगे, क्योंकि ये सभी मेरे लिए वैल्यूएबल होंगे और ये लॉयल कस्टमर भी होंगे। कौन से होंगे दोस्तों? लॉयल कस्टमर भी कहलाएंगे, याद रहे, क्योंकि जो कस्टमर आपकी इज्जत करता है और बाकायदा आपसे सामान बार बार खरीदता है तो आपके लिए क्या है, वो लॉयल कस्टमर है, ठीक है ना। ये हो गया। अब आगे देखिए आप, मानकर चलिए जैसे कि एप्पल के मोबाइल, एप्पल के मोबाइल के कस्टमर जो होते हैं ना वो एप्पल के मोबाइल की कदर जानते हैं और उसके उस पर बिलीव भी करते हैं, और वही कस्टमर होते हैं जो उसको, अगर 100 व्यक्ति अगर एप्पल के मोबाइल चला रहे हैं तो 20 उसमें से ऐसे होंगे जो उन्हें एप्पल का मोबाइल ही चलाना पसंद होगा, ठीक है ना। 20 तो ऐसे होंगे ही होंगे 100% जिन्हें एप्पल का मोबाइल चलाना ही पसंद होगा, ठीक है ना दोस्तों। तो अब देखिए आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जो एसएससी है ना, ये क्या स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर, इसके कुछ टाइप्स हैं। क्या हैं दोस्तों? कुछ टाइप्स हैं, ठीक है। तो उन टाइप्स को दोस्तों मैं चाहूँगा कि हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये भी वीडियो आपकी बहुत ज़्यादा ही टिपिकल और लंबी हो जाएगी और थोड़ा सा मेरे को भी प्रॉब्लम होने लग गई है, क्योंकि बोलते बोलते ऐसा हो जाता है, क्योंकि सीआरएम की क्लास थोड़ी सी ज़्यादा थोड़ी लाउडली करानी पड़ती है, ठीक है ना दोस्तों। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे दोस्तों इसका स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट कस्टमर का टाइप्स। तो मैंने आज आपको क्या क्यूसीआई मॉडल और वैल्यू चेन मॉडल का आपको बताया। वैल्यू चेन मॉडल का भी हमारी फर्स्ट क्लास है, I think next class भी आएगी, उसमें हम आपको कंप्लीट करा देंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो मैं चाहूँगा कि जो भी भाई मेरा नया है हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कर सकता है, सब्सक्राइब कर सकता है हमारे चैनल को, और लाइक कर सकता है हमारी वीडियो को, और शेयर भी कर सकता है, ठीक है ना। और दोस्तों बने रहिएगा और हम मुझे कमेंट करिए कि नेक्स्ट टॉपिक जो मैं है सीआरएम तो हमारा कंटिन्यू चल रहा है, किस पर लेकर आऊँ नेक्स्ट टॉपिक्स। और बाकायदा मैंने टेस्ट भी लिए हैं और हिस्ट्री की मैंने बाकायदा महा मैराथन मैराथन क्लास भी डाली हुई है, आप जाइए विजिट करिए, साढ़े तीन अप्रोक्सीमेट घंटे की है, उसे देखिए, अपनी तैयारी को बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट तरीके से इम्प्रूव भी करिए दोस्तों। तो thank you all of you.